नमस्ते। इस वीडियो में आपको jolly phonics के ग्रुप वन का पूरा lesson plan मिलेगा, यानी आपको डे वाइज अपने बच्चे को क्या पढ़ाना है उससे रिलेटेड सारी Activities मिलेंगी, worksheets मिलेंगी। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि इसमें आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है और होपफुली ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने बच्चे को phonics पढ़ाने के लिए। Jolly phonics में हर साउंड के लिए एक स्टोरी होती है, उससे रिलेटेड एक जिंगल होता है, छोटी सी पोएम होती है, एक्शंस होते हैं, क्योंकि जैसे मैंने बोला है jolly phonics में एक मल्टी सेंसरी अप्रोच यूज़ होती है, तो बच्चे स्टोरी से रिलेट करके, आर्ट एंड क्राफ्ट करके, एक्शन करके, बोल के, डांस करके सब कुछ सीखते हैं। इससे बच्चे थोड़ा जल्दी सीखते हैं और लंबे समय तक याद रखते हैं। तो आप भी अपने बच्चे को वैसे ही पढ़ा सकते हैं। और आप जैसे मैं तो आपको डे वाइज बताऊंगी, यानी कि हर एक डे में एक साउंड इंट्रोड्यूस करूंगी, उससे रिलेटेड worksheets और Activities. अगर आपका बच्चा जल्दी ग्रास्प करता है, बड़ा है थोड़ा, चार साढ़े चार साल पाँच साल का है, तब आप उसको phonics पढ़ाना शुरू कर रहे हैं, तो आप एक दिन में दो से तीन साउंड उसको इंट्रोड्यूस करा सकते हैं। वैसे जो मैं पूरा video series बना रही हूँ उसमें एक दिन में एक साउंड ही इंट्रोड्यूस करा रही हूँ और मैं रेकमेंड यही करूँगी, अगर आपका बच्चा छोटा है स्पेशली तो यही रेकमेंड करूँगी, आप भी एक दिन में उसको एक साउंड ही पढ़ाएँ, अननेसेसरी बच्चे पे बर्डन ना डालें।
जैसे मैं अपने पिछले वीडियो में भी बता चुकी हूँ कि Jolly Phonics में 42 sounds होते हैं, 26 लेटर्स होते हैं ए टू जेड तक, लेकिन sounds 42 होते हैं और इनको 7 ग्रुप्स में डिवाइड किया जाता है। तो आज हम लोग देखेंगे ग्रुप वन। ग्रुप वन में कौन-कौन से आते हैं? स, आ, ट, प, न, ए। आज हम इन्हीं sounds को पढ़ाने का तरीका देखेंगे और ये देखेंगे कि worksheets और Activities कैसी होनी चाहिए बच्चों को एंगेज करने के लिए।
डे वन। अब डे वन में आपको बच्चे को ये नहीं बोलना है आओ मैं तुम्हें phonics पढ़ाती हूँ या हम लोग पढ़ाई करेंगे, ऐसे मत बोलिए, क्योंकि हमें फ़न तरीके से बच्चे को सिखाना है। तो आप बोलिए कि आओ आज मैं तुम्हें एक स्टोरी सुनाती हूँ। और आप Jolly Phonics की story as it is use करना चाहते हैं तो आप वो कर लीजिए। मैं इस वीडियो में इंक्लूड सिर्फ इसलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता। आप Jolly Phonics की स्टोरी आराम से यूट्यूब पे सर्च करिए मिल जाएगी, गूगल करिए मिल जाएगी, नहीं तो आप अपने मन से कोई स्टोरी बना सकते हैं। जैसे हमारा आज का साउंड है स। आप बच्चे को बुलाइए और बोलिए आओ मैं तुम्हें स्टोरी सुनाती हूँ। सनी, सनी और उसके फ्रेंड्स जंगल में गए कैंपिंग करने के लिए। वो अपने टीचर के साथ गए, उन्होंने कई चीज़ें जंगल में तरह-तरह के पेड़ पौधे देखे, कुछ जानवर भी देखे और रात में उन्होंने एक टेंट लगा लिया आराम करने के लिए और जानवरों से बचे रहने के लिए टेंट लगा लिया और आग जला ली, बॉनफायर जला ली। वो लोग आराम कर ही रहे थे कि सनी को अपने टेंट के पीछे की झाड़ियों में कुछ आवाज़ सुनाई दी। वो गया टॉर्च लेके और अपने फ्रेंड्स को लेके साथ में गया। वो वहाँ पे उन लोगों ने देखा कि एक स्नेक हिज कर रहा था, हिजिंग साउंड निकाल रहा था एक स्नेक। कैसा था वो? एक बड़ा सा स्नेक था। सनी उसे देख के थोड़ा डरा, उसके फ्रेंड्स भी थोड़े डर गए, लेकिन वो स्नेक चुपचाप चला गया और सनी और उसके फ्रेंड्स भी रेस्ट करने आ गए। तो सनी और उसके फ्रेंड्स ने क्या देखा? एक स्नेक। और जब भी आप इस तरह स्टोरी पढ़ाइए तो जो आप साउंड पढ़ा रहे हैं उसका जो वर्ड है उसमें साउंड को एम्फसाइज करिए, बिगनिंग साउंड को एम्फसाइज करिए। तो बार बार बोलिए और लंबा बोलिए, स्नेक देखा। क्या देखा? स्नेक देखा। किसने देखा? सनी ने। आपने स्टोरी सुना दी, अब आप उसको एक्शन बताइए। क्या है एक्शन? और हवा में लेटर का फॉर्मेशन बताते जाइए। जो भी आप हम लोग पढ़ाएंगे phonics में लेटर्स, उनका सबका हवा में फॉर्मेशन बताएंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि बच्चा आपके सामने बैठा होगा, तो आप अगर करेक्ट ऐसे बनाएंगे तो बच्चे को उल्टा दिखेगा और वो कंफ्यूज होगा। तो हमेशा मिररिंग टेक्निक का यूज़ करिए, यानी आप उल्टा बनाइए तो बच्चे को सीधा दिखाई देगा। हम लोग स्कूल्स में भी यही करते हैं। तो
अब जब आपने एस की साउंड इंट्रोड्यूस करा दिया, तब आप अपने बच्चे को इस तरह की नोटबुक में ऐसे डॉट्स बना के दे सकते हैं। पहले बड़े साइज़ से शुरू करिए, उसके बाद छोटे साइज़ पे आप आइएगा। मैंने इस तरीके से अपने बच्चे को कुछ दिन के लिए प्रैक्टिस कराया था। ये देखिए, मैंने कुछ दिन के लिए प्रैक्टिस कराया था और फिर धीरे से उसका ट्रांजिशन यानी करीब तीन चार दिन बाद ये फोर लाइन की नोटबुक में कराया। इसमें मुझे उसको डॉट्स बनाने की ज़रूरत नहीं देनी पड़ी, मतलब ट्रेस कराने की ज़रूरत नहीं देनी पड़ी, सिर्फ एक एक डॉट दिया और उसने अपने आप ये बनाया। ये है वर्कशीट एस साउंड से रिलेटेड। इनफैक्ट ये करीब पंद्रह वर्कशीट्स हैं जिसमें पूरा ग्रुप वन है। मैं एक एक करके ये सारी वर्कशीट्स आपको आगे दिखाती जाऊंगी, जैसे जैसे sounds बताऊंगी। ये पहली वर्कशीट है लेटर साउंड। आप बच्चे को ये कलर करना है या फिर स्टिकर्स लगाने हैं या फिर ऐसे ही आप चिट्स फाड़ के दे दीजिए, बच्चे को पूरा कोलाज की तरह इसको कवर करना है। और उसके अलावा हाथ से ड्रॉ कर रखी हैं ये पिक्चर्स, ये ज़्यादातर साउंड से है, बस एक आधी पिक्चर ऐसे होगी जो साउंड से नहीं होंगी। बच्चे को जो से शुरू होती है वो पिक्चर्स इस एस से मैच करनी है। अब आती है एक्टिविटी की बारी। तो एक्टिविटी में आप बच्चे को मैच द सॉक्स एक्टिविटी करा सकते हैं, क्योंकि सॉक्स का जो पहला साउंड होता है, बिगनिंग साउंड है स। तो आप इस तरीके के सॉक्स दे दीजिए। मैं सारी मेरी बेटी के सॉक्स हैं, और उसके बाद बच्चे को हर सॉक्स का पेयर फाइंड आउट करना है। आप सॉक्स के पपेट बना सकते हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं पुराने सॉक्स के पपेट्स बनाने के लिए। आप प्लेडो ले सकते हैं, बच्चे से कहिए प्लेडो रोल करके एस बनाए प्लेडो की हेल्प से। आप इस तरीके से उसी के टॉयज़ रख सकते हैं और पूछ सकते हैं कि कौन से ऑब्जेक्ट के बिगनिंग में sound आ रहा है या नहीं आ रहा है। और देखिए शुरू में आपको ना जो पहला साउंड है जो आप उसको पढ़ा रहे हैं उस पर स्ट्रेस करना ही पड़ेगा। एक बार जब बच्चे को हैंग हो जाएगा, उसको पता चल जाएगा उससे क्या पूछा जा रहा है, उसका दिमाग में प्रोसेसिंग होने लगेगी, तो वो आराम से अपने आप बताना पड़ बताने लगेगा। लेकिन शुरू में आपको स्ट्रेस करना पड़ेगा। जैसे okay, does this has sound, what is this, snake sound, तो बच्चा बताएगा है कि नहीं है। This is a banana, banana. Does this has sound in the beginning? This is a strawberry. Does this has sound in the beginning? And this is a spoon. इसके बिगनिंग में, शुरुआत में क्या साउंड है? स्पून। तो बच्चा बताएगा कि किस में है और किस में नहीं है। इसके अलावा और भी worksheets हैं जो मैं आपको अभी बताऊंगी। जब पूरे ग्रुप के sounds बच्चे पढ़ लेंगे उसके बाद के लिए ये worksheets हैं।
तो डे वन में क्या करना है, पहले दिन आपको बच्चे को स्टोरी सुनानी है और साउंड इंट्रोड्यूस करनी है। आप बिना स्टोरी के भी साउंड इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन एक्शन ज़रूर बताइएगा। दूसरा काम उसको worksheets करानी है, बिल्कुल सिंपल वाली। और तीसरा काम Activities करानी है। चौथा काम उसको डॉटेड लाइन पे लिखना सिखाना है। डे टू, अगेन स्टोरी से शुरुआत करिए अगर आप करना चाहते हैं तो, वरना डायरेक्ट साउंड ही पढ़ा दीजिए। स्टोरी बोलिए, एना नाम की लड़की अपनी फ्रेंड्स के साथ पिकनिक पे गई। वहाँ पिकनिक पे गई, वो अपने साथ खाने पीने का सामान ले गई, एप्पल ले गई, एप्पल जैम ले गई, कुछ नट्स ले गई वो अपने साथ। वहाँ पे उन लोगों ने पिकनिक मैट बिछाई और खाने का सामान निकाला। थोड़ी देर बाद एना को टिकलिंग हुई, थोड़ी इचिंग हुई। उसने अपनी फ्रेंड से पूछा, क्या तुम्हें भी हो रही है ऐसे? उसकी फ्रेंड्स ने कहा, हाँ हमें भी थोड़ी खुजली हो रही है, टिक इचिंग हो रही है। फिर उन लोगों ने ध्यान से देखा, वहाँ पे उनके खाने पे क्या आ गई थी? एंट्स। क्या आ गई थी? एंट्स। और वो एंट्स उनके ऊपर भी चढ़ गई थी। तो कैसे चढ़ी एना के ऊपर? ऐसे। और एना ने कैसे हटाया? ऐसे। तो ए साउंड, ए एंट्स, और एक्शन क्या आप बताएंगे बच्चे को? ए ए।
ए साउंड बता दिया एक्शन के साथ। अब आप बच्चे को ऑडिटरी ब्लेंडिंग करा सकते हैं। ऑडिटरी ब्लेंडिंग का मतलब है कि आ, आप उसको भी लिख के दिखाइए नहीं, सिर्फ बोलिए एंट, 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 एंट। ए को लिखाने की बारी आती है तो आपको उसको पहले डॉटेड लाइन पे ट्रेस कराना है। अगेन इस तरह की नोटबुक ले लीजिए और उस पर आप उसको ट्रेस कराइए और आपको ऐसे सिखाना है, round up down and flick, Round up down and flick, round up down and flick. ये jolly phonics की मैं आपको टर्मिनोलॉजी बता रही हूँ, जैसे कि उस कोर्स में बताया गया है लेटर फॉर्मेशन, मैं उसी तरीके से आपको बोल के बता रही हूँ। एक की वर्कशीट, यहाँ पे आप पिक्चर्स दिखा के पूछिए, okay which picture begins with the a sound and you have to match it with this a. You can colour this a, और या आप इस पर स्टिकर्स लगा के इसको अपने मन से डेकोरेट कर सकते हो। और अगर बच्चे को अभी ऐसे देख के अपने आप करने को नहीं समझ आ रहा है तो आप उसको प्लीज़ असिस्ट करते जाइए, उससे एक्सपेक्ट मत करिए कि आप एक बार ए साउंड बताएंगे और बच्चा बस फटाफट बताने लगेगा कि किसमें ए है और किसमें नहीं है। Activities में आप उससे एप्पल पेंटिंग करा सकते हैं। आप एक एप्पल ले लीजिए, उसको बीच से काट के उसको पेंट में डिप करके उसको पेंट करने को दीजिए, उससे ऐसे इंप्रेशन दबा के पेंट कराने को दीजिए। वैसे आजकल एप्पल महंगे हैं तो अगर आप ये एक्टिविटी नहीं कराना चाहें तो और भी बहुत सी Activities हैं। आप बो एंड एरो बना सकते हैं, एक लकड़ी लेके उसको थोड़ा बेंड करके धागा बना के बो एंड एरो, एरो बना सकते हैं। आप इसके अलावा, अ, कागज़ पे एलिगेटर बना सकते हैं, क्राफ्ट करा सकते हैं। बहुत से क्राफ्ट आपको यूट्यूब पे ए से रिलेटेड मिल जाएंगे, आप वो करा सकते हैं।
डे थ्री, अब आपको पहले रिवाइज कराना है स, आ, ये दोनों sounds रिवाइज कराना है। और आप रिवाइज कैसे करा सकते हैं? फ्लैश कार्ड्स के थ्रू करा सकते हैं। फ्लैश कार्ड्स नहीं है तो प्लास्टिक अल्फ़ाबेट्स होते हैं, उनके थ्रू करा सकते हैं। वो भी नहीं है तो सिंपल आप बोर्ड पे या कॉपी पे लिख दीजिए दोनों और बच्चे को पूछिए कि ये पढ़ाया था आपको, क्या sounds हैं ये, स, आ। नेक्स्ट आता है ट। अगेन आप स्टोरी के थ्रू इंट्रोड्यूस करा सकते हैं, नहीं तो और भी तरीके हैं, जैसे आप प्रिटेंड प्ले कर सकते हैं। सभी बच्चों के पास ऑलमोस्ट टेडी बेयर्स होते हैं, तो आप टेडी बेयर को लेके बैठ जाइए। टेडी बेयर का एक नाम रख दीजिए टॉम, तो ट ट टेडी, ट टॉम। अब प्रिटेंड प्ले खेलिए कि चलो टेडी बेयर के लिए खाना बनाते हैं, टोस्ट बनाते हैं, ट toast, teddy bear will take a bath. ऐसे प्रिटेंड प्ले खेलिए और फिर उसको sound इंट्रोड्यूस करिए, पूछिए या बोलिए उसको ट टेडी। टेडी का sound क्या है? बिगनिंग sound ट। वो क्या खा रहा है? ट टोस्ट। ट sound का एक्शन जो jolly phonics में है वो है ट ट ट, मतलब ट बोलते जाइए, अपना गर्दन ऐसे करते जाइए। ऐसे क्यों करना है? क्योंकि उसमें जो स्टोरी है वो ये है कि एक बच्चा टेनिस मैच देखने जाता है, बॉल इधर उधर जाती है और जैसे इधर उधर बॉल जा रही है सबकी गर्दनें इधर उधर घूम रही हैं। ट ट ट ट ट का एयर में फॉर्मेशन है
ट साउंड भी बता दिया है। अब आप उसको डॉटेड देंगे ऐसे और बच्चा उसको ट्रेस करेगा। ट, down, curve and line, down, curve and sleeping line, उसको ट प्रैक्टिस कराना है। साथ में स आ भी प्रैक्टिस कराना है। मतलब आपको जो तीसरा दिन है डे थर्ड पे ट तो देना है, आप आधा पेज ही दे दीजिए, मतलब एक ही लाइन लिखने को दे दीजिए, लेकिन साथ में स और आ भी लिखना ज़रूर प्रैक्टिस कराएं। ये वर्कशीट जैसे स और आ की थी वैसे ही ये भी वर्कशीट है। Match the pictures beginning with the T sound to this T. तो इसमें बच्चे को कलर करना है या जो भी करना चाहे करे और बाद में उसको मैच करना है। टिप, ये तो ए, एग है, ये है शिप, ट, टेबल। अब हमने बच्चे को तीन sounds पढ़ा दिए हैं, स, एट। फाइनली अब हम उसको ब्लेंडिंग करना सिखाएंगे। उसके लिए पहले आप, जैसे ये देखिए मैंने लिखा है, पहले आप ए लिखिए और उसके नीचे डॉट बनाइए, बच्चे से पूछिए ये कौन सा साउंड है, बच्चा बताएगा आ, और अगर नहीं बता पा रहा है तो उसको रिकॉल कराइए। उसके बाद लिखिए ट और उसके नीचे भी डॉट बनाइए। डॉट इसलिए क्योंकि जब आप बच्चे को ब्लेंडिंग सिखाएंगे तो फिंगर पॉइंट आउट करने को ज़रूर बोलिए। इससे क्या होगा कि बच्चे को पता चलेगा कि एक वर्ड में कितने sounds हैं। और जब आप ऑडिटरी ब्लेंडिंग कराएं यानी बोल के ब्लेंडिंग कराएं, तब आप उससे कहिए हर साउंड के लिए एक फिंगर रेस करें, एट, एट, एट। तो इससे बच्चे को पता चलेगा अच्छा ये वर्ड में दो sounds हैं, आगे चल के ये बड़े वर्ड्स में काम आएगा। तो बच्चे को बोलिए एट, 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 एट। और ये आपको ऐसा नहीं आपने एक बार बताया बच्चे को आ जाएगा। ब्लेंडिंग थोड़ी टेक्निकल चीज़ है, उसमें टाइम लगता है। मेरी बेटी को भी ब्लेंडिंग समझने में करीब एक डेढ़ हफ्ता लग गया था, बट अब वो थोड़ा आराम से करने लगी है। जब आपने एट की ब्लेंडिंग करा दी एट, अब आप उसको स भी लगा के दें, तो ऐसे स, एट, सैट, स, एट, सैट। और हमेशा जो फर्स्ट साउंड है उस पर थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेस करें, मतलब उस पर जोर दें बोलने में, स, एट, सैट।
डे थ्री में आपको क्या क्या कराना है, सबसे पहले आपको रिवाइज कराना है स, ए, उसके बाद ट साउंड इंट्रोड्यूस कराना है, फिर उसको worksheets और activities करानी है। चौथा उसको कराना है आपको डॉटेड लाइन पे ट्रेस और साथ में स और ए भी ट्रेस कराना है। पांचवा उसको कराना है आपको ब्लेंडिंग। डे फोर, डे फोर पे अगेन हमें पहले रिवीजन से स्टार्ट करना है। स, आ और ट का साउंड रिवाइज कराना है, बच्चे को दिखाना है और पूछना है कि ये क्या था। बच्चा भूल गया है, कोई बात नहीं, फिर से आप उसको बता दीजिए। उसके बाद ए साउंड की बारी आती है। आप उसको अगेन स्टोरी से ही इंट्रोड्यूस कराइए या खेलते खेलते खेल खेल में ए साउंड इंट्रोड्यूस कराइए। जॉली फोनिक्स में एक कैरेक्टर है इंकी माउस, उसी की स्टोरी मैं बताती हूँ आज शॉर्ट में। एक लड़का होता है, वो माउस को लेके आता है घर पे पालने के लिए। अपने रूम में वो माउस को छोड़ के जाता है और माउस के केज का डोर ओपन रह जाता है। लड़का सोचता है मैं उसका क्या नाम रखूँ, क्या नाम रखूँ, और वो जो माउस होता है वो रूम में वो केज से निकल के इधर उधर उछल कूद करता है। फिर इतने में उसको एक कैट दिखती है तो वो कैट से डर के डेस्क पे जंप मारता है। वहाँ पे एक इंक पॉट रखा होता है, उससे टक्कर होती है, सारी इंक गिरती है माउस के ऊपर। लड़का जब आता है तो वो देखता है कि पूरा माउस इंक से नहा चुका है, इसीलिए उसका नाम रख देता है इंकी। ए ए इंकी। तो आज का जो साउंड है वो है ए, यानी कि स्मॉल आई या capital I, and what sound does it makes? A A. Action है ए ए ए। जैसे माउस के विस्कर्स होते हैं ना, मूछ होती हैं, निकलते हैं, तो बच्चे से कहिए कि एक्शन करे ए ए ए। आपने स्टोरी इंट्रोड्यूस कर दी, पोएम देखनी है तो वो भी यूट्यूब पे आप दिखा सकते हैं बच्चे को ए की पोएम। अब आती है फॉर्मेशन की बारी। हवा में पहले फॉर्मेशन बताइए ए ए, और उसके बाद उसको कॉपी पे डॉटेड लेटर्स कराइए।
तो अगेन डॉटेड दे और बच्चे को ट्रेस कराएं और बोलिए उसको down and flick dot, down and flick dot. ये है वर्कशीट, अगेन बाकी वर्कशीट्स की तरह है, बीच में बड़ा सा ए है और बच्चे को मैच करना है वो पिक्चर्स इससे जिसका बिगिनिंग साउंड ए। अब ए साउंड से भी ब्लेंडिंग कराएं तो सबसे सिंपल से हम शुरुआत करेंगे। ए ट ए ट ए ट इट इट. अब इसमें आप स लगा दें और बच्चे से पूछिए पहले sounds, which sound is it? S. Which is this one? A. Which is this one? T. S A T S A T sit. अब इस पॉइंट पे आप डिक्टेशन भी शुरू कर सकते हैं। अभी तक तो हम उसको दिखा रहे थे और साउंड पूछ रहे थे कि ये कौन सा साउंड है, ये कौन सा साउंड है, फिर उसको ब्लेंडिंग कराने की कोशिश कर रहे थे। अब हम उसको सेगमेंटिंग भी शुरू कर रहे हैं और उसके लिए डिक्टेशन कराना ज़रूरी है। आप सिंपल बच्चे को एक्ट बोलिए और एक पेपर पेंसिल दे दीजिए, ब्लैंक पेपर दे दीजिए। लाइन वाले में एक्सपेक्ट मत करिए कि वो अच्छा अच्छा लिख ही देगा, ब्लैंक पेपर दे दीजिए। मैंने तो अपनी बेटी को बोर्ड पकड़ा दिया और उस पर बस डिक्टेशन देना शुरू कर दिया, बोर्ड मार्कर दे दिया उसको और बोला एक्ट Can you write at, तो वो ट्राई करेगी लिखने का, और नहीं कर पा रही है तो भी आप उसको बताइए अलग अलग करके एट, और बच्चा लिख ही लेता है। नहीं तो आप सिर्फ एक एक साउंड से डिक्टेशन शुरू करिए। आप उसको बोलिए स लिख के दिखाओ तो बच्चा लिखेगा, आ लिख के दिखाओ बच्चा लिखेगा। और उसके बाद जब वो अलग अलग sounds का डिक्टेशन सक्सेसफुली कर लेता है तो छोटे छोटे वर्ड से शुरुआत करिए। एक्टिविटी में आप पेपर पे एक इग्लू बना सकते हैं और उसके ऊपर कॉटन स्टिक करने को बोल सकते हैं बच्चे को, इ इग्लू।
डे फाइव, अगेन शुरुआत करनी है हमें रिवीजन से, स, ए, ट, ए, इसके रिवीजन से स्टार्ट करना है और उसके बाद जो इंट्रोड्यूस करना है लेटर वो है पी और इसका साउंड होता है प, प, प। इसकी स्टोरी भी आप अपने मन से बना सकते हैं या फिर jolly phonics की स्टोरी आप नेट से पढ़ के सुना सकते हैं। अ, एक लड़की है, पिंकी नाम दे दीजिए, पिंकी का बर्थडे है, उसको पर्पल केक बहुत पसंद है, उसने पिंक ड्रेस पहन रखी है और उस पे केक पे कैंडल्स भी लगे हैं। अब जब वो कैंडल्स ब्लो करती है तो कैसे ब्लो करेगी? मा-, सोचो कि ये कैंडल है, ऐसे फिंगर ऐसे करो और कैसे ब्लो करोगे? प, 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 एक्शन हो गया, प, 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 एयर में फॉर्मेशन हो गया, स्टैंडिंग लाइन, लूप।
प लिखना सिखाने के लिए आप पहले ट्रेसिंग से शुरुआत करें। इस तरह की एक नोटबुक में बड़ा बड़ा उसको ऐसे ट्रेस कराएं और जब आप एक दो पेजेस करा लें, आ-, आपको लगता है कि आपके बच्चे को अब लिखना आ गया है, तो इस तरह नोटबुक में 4 लाइन की नोटबुक में शिफ्ट करें। प की शीट अगेन पेंसिल से प बना दिया है, बच्चा इसमें कलर करे या फिर, अ, पेपर फाड़ के इसमें चिपकाए और वही ऑब्जेक्ट्स मैच करने हैं जो प से शुरू होते हैं। अच्छा, ये आप हाथ से ड्रॉ कर सकते हैं या फिर आप पुराने बुक से ले सकते हैं या फिर मैगज़ीन से ले सकते हैं, स्टिकर्स ले सकते हैं, जो चार्ट्स आते हैं स्टिकर चार्ट आप वो ले सकते हैं। मैंने इन सब का कॉम्बिनेशन यूज़ किया है। ये मैंने एक पुरानी नोटबुक से लिया है, ये मैंने चार्ट से लिया है, कुछ मैंने ड्रॉ किए हैं। एक्टिविटी के लिए जो मैंने किया था, मैंने लॉकडाउन में ही अपनी बेटी को phonics बनाना शुरू किया है, तो मैंने उसको घर पे ही पर्पल ड्रेस पहना दी थी, प पर्पल, और उसके बाद उसको आई स्पाई गेम खेला था, मतलब कि घर पे जितनी भी पिंक चीज़ें हैं या पर्पल चीज़ें हैं, क्योंकि वो प से शुरू होती हैं, तो बच्चे को ढूंढना था। तो चलते फिरते उसको टॉवल दिख रही थी या कुछ भी दिख रहा था पिंक और पर्पल, वो उसको ढूंढना था और बताना था। अब जब बच्चा 5 sounds पढ़ चुका है, स, एट, ए, प, तो अब इन्हीं sounds को मिला के जो वर्ड्स छोटे-छोटे बनते हैं उनकी ब्लेंडिंग कराइए। वर्ड बैंक यानी जो sounds पढ़ाते जाएंगे और उनसे रिलेटेड जो वर्ड्स बनते जाएंगे वो वर्ड बैंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप वीडियो देखने के बाद वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना मत भूलिएगा, आपको सारे वर्ड्स मिल जाएंगे इस हफ्ते के लिए जो आपको बच्चे को ब्लेंड करके सिखाने हैं। आप इस तरीके की शीट भी बना सकते हैं, क्योंकि कॉपी और पेंसिल देख के बच्चा थोड़ा बोर हो जाता है, तो आप शीट में ऐसे क्लाउड्स में जैसे मैंने लिखा है write the words making sure you start on the dot, यानी ये देखिए मैंने यहाँ पे एट लिखा है और यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट पे डॉट दिया है जिससे बच्चे को कंफ्यूजन ना हो और वो अच्छे से लिखे। तो बच्चे से कहिए कि वो ट्रेस करे, साथ में साउंड भी बोले और उसको ब्लेंड करने की कोशिश भी करे। और अगर आपका बच्चा ये नोटबुक पेंसिल में ज़्यादा देर बिजी नहीं रह रहा है, एक जगह बैठ के नहीं पढ़ रहा है, तो आप परेशान मत होइए कि अब मैं कैसे पढ़ाऊँ। आप डेली Activities करते करते भी उसको पढ़ा सकते हैं। जैसे आप किचन में काम कर रहे हैं तो बच्चे को बोलिए क्या मेरी हेल्प करोगे थोड़ी सी, क्या मुझे प एन पैन पैन उठा के दे सकते हो, प N.
Day six, again start with revision, S A T A P, and उसके बाद नेक्स्ट साउंड इंट्रोड्यूस करिए। अगेन आप स्टोरी के थ्रू कर सकते हैं अगर चाहें तो, वरना आप ऐसे ही कर सकते हैं। इसकी सिंपल सी स्टोरी आप बना लीजिए कि या ऐसे ही बोल दीजिए बिना स्टोरी बताए कि एरोप्लेन कैसे उड़ता है, ऐसे हाथ फैलाओ, बिकम एन एरोप्लेन, और पूरे रूम में बच्चे के साथ घूमिए इस तरीके से और आवाज़ निकालिए। याद रखिए न नहीं बोलना है, न करेक्ट नहीं है, क्योंकि कई बार ऐसे वर्ड्स आएंगे कि अगर बच्चा न बोलने से शुरुआत करेगा तो वो ठीक से प्रोनाउंस नहीं कर पाएगा और बड़े होते होते गलत बोलेगा या गलत इंग्लिश रीड करेगा वो। तो न नहीं है, ये है न, ये टंग को ऊपर पैलेट पे स्टिक करिए, न, न, ये एक्शन है न। इसका एयर में फॉर्मेशन है down, up, over and flick. नीचे आओ, थोड़ा वापस ऊपर जाओ, ऐसे कर्व बनाओ, फ्लिक। This is
sound बताने के बाद अब आप बच्चे को लिखने को दें, तो ऐसे डॉटेड बना के दें और ऐसे बोलिए down, up, over and flick. ये jolly phonics की टर्मिनोलॉजी है। और अगर आप इतना नहीं बोलना चाहते तो सिंपल उसको आप जैसे भी सिखाना चाहें ऐसे सिखा सकते हैं। इसके साथ साथ उसको इन सब की भी लिखने की प्रैक्टिस कराते रहें। अब आती है ब्लेंडिंग की बारी। अगेन अब पहले उसको फिर से आप ऐसे सिंपल से शुरुआत करिए, ऐप ऐप, उसके बाद न ऐप नैप, न ऐप नैप, न ए प, ऐसे डॉट्स बनाइए, उससे कहिए फिंगर पॉइंट आउट करे या फिर ऐसे हर साउंड के लिए एक फिंगर निकाले, न ए प निप। डिक्टेशन कराइए। डिक्टेशन में पहले इंडिविजुअल sounds, उसके बाद ये वर्ड्स। और जैसे मैं पहले बता चुकी हूँ, मैं वर्ड बैंक पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, चेकआउट ज़रूर करिएगा। एक्टिविटी में जैसे अगर आपकी बेटी है तो उसके साथ बैठ के नेल पेंट लगा सकते हैं। जिस दिन मैंने अपनी बेटी को न साउंड पढ़ाया था उस दिन हम लोगों ने न नेल पेंट लगाया था। और अगर वैसे अगर आप नेल पेंट नहीं लगाना चाहते हैं और लड़के हैं तो आप एरोप्लेन जो jolly phonics का साउंड है ऐसे हाथ फैला के विंग्स बन के करते हुए एरोप्लेन बन के थोड़ा रूम में उसके साथ भाग लीजिए, आपको भी मज़ा आएगा और उसको भी मज़ा आएगा। ये है वर्कशीट, बीच में बना हुआ है और चारों तरफ मैंने कुछ हाथ से बना दिया है, कुछ ऐसे कट करके लगा दिया है। तो नीडल। अब मैं आपको कुछ और वर्कशीट्स दिखा देती हूँ। Cross out the one which does not have the given sound. तो ये है सन, केक, स्नेक, तो इसमें नहीं है, बच्चा ये वाला क्रॉस आउट करेगा। एप्पल, एरो, मैंगो, ये क्रॉस आउट। नेक्स्ट शीट है लेटर सॉर्ट, यानी कि ये देखिए मैंने ये कट करने के लिए है, बच्चों को थोड़ा कटिंग वर्क भी अच्छा लगता है, कुछ डिफरेंट टाइप की वर्कशीट है। तो यहाँ पे ये लिख दिए हैं sounds और यहाँ पे जैसे ये टूथब्रश है, अब बच्चे को आप दे दीजिए या उसको आप मदद कर दीजिए और कट करे, और ये निकाल के यहाँ ट पे चिपकाना है, ग्लू स्टिक दे दीजिए, चिपकाना है। ये प पॉकेट, तो काट के प पे चिपकाना है। तो ऐसे ये सारे कटेंगे और अपने रिस्पेक्टिव sounds में चिपका दिए जाएंगे। Now colour the beginning sound, ये बिगनिंग sound कलर करनी है, प, तो यहाँ पे ये प कलर करना है। पिग, नट, तो न कलर करना है। Write the first sound under each picture, सिर्फ फर्स्ट sound लिखना है। नेल, ये तो यहाँ पे न, सैंडविच, पाइनएप्पल, प, इंजेक्शन, ए। ये हैं कुछ मैग्नेटिक लेटर्स, ये मैंने एक लोकल स्टेशनरी शॉप से लिया था, अमेजन पे लिंक मिलेगा तो मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब जैसे ये मैं रेफ्रिजरेटर पे लगा देती हूँ या ऐसे ही रख दिया और कुछ ऑब्जेक्ट्स दे दिए, और अब बच्चे को स्टार्टिंग sound से वो ऑब्जेक्ट मैच करने हैं। जैसे ये मेरी बेटी का लट्टू है, टॉप, तो ट टॉप, तो उसको यहाँ ट के पास रखना है। एप्पल, दिस इज स्ट्रॉबेरी. ऐसे ही इसके भी ऑब्जेक्ट आप ले सकते हैं और बच्चे को दे दीजिए, बच्चा अरेंज करेगा।
उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। Jolly Phonics के ग्रुप 2 के लेटर्स, उनके sound, worksheets, activities फन तरीके से बच्चे को सिखाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीक। ये पूरा हफ्ता आप आज से ही स्टार्ट करिए और पूरा हफ्ता आप अपने बच्चे को ये छः sounds पढ़ाइए, इनकी प्रैक्टिस कराइए और अगले हफ्ते वापस से नई छः sounds पढ़ाइए और उनको ब्लेंड करके वर्ड्स पढ़ना सिखाइए। In the end, I just wanted to say one thing that I run my own phonics classes and workshops in Pune. If you want to enroll your child in my classes, if you are in Pune and you want to enroll your child in my classes, then you can contact me on the mail ID given in the description box. Thank you and keep watching MummyTuber India. Namaste.